दोस्तों, जीवन में ऐसा कई बार होता है जब हमारा संघर्ष खुद के साथ होता है। हमारी लड़ाई किसी डर या किसी अन्य विकार के साथ होती है जो हमारे भीतर ही छुपा है और उससे लड़कर, उससे जीतकर ही हम जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है? मेरा नाम Chinmayi Tripathi है और मैं सुनाने जा रही हूँ आपको अपनी नई कविता जिसका शीर्षक है ankahi. सुनिए। ankahi. वो कहता है कुछ कहा क्यों नहीं, वो कहता है कुछ कहा क्यों नहीं, लिख कर भेजा होता, लिखते कैसे ankahi को, कहने को कुछ था ही नहीं। लिखते कैसे ankahi को, कहने को कुछ था ही नहीं। क्या कहूँ कि एक ख़ालीपन है जो आया था एक रोज़ लंबी चादर ओढ़े। क्या कहूँ कि एक ख़ालीपन है जो आया था एक रोज़ लंबी चादर ओढ़े, बुत जैसी शक्ल में उड़ा ले गया मुझे अपने साथ एक चुप से शहर में। किसकी कैद है ये, किसकी चार दीवारी है, किसकी कैद है ये, किसकी चार दीवारी है। मेरे ही कई डर, कई वहम, कई भेद बढ़ चढ़कर दीवार बन गए। मेरे ही कई डर, कई वहम, कई भेद बढ़ चढ़कर दीवार बन गए। कुछ जुनून, कुछ फितूर जाल बन गए। जाल है भी या नहीं, दीवार है भी या नहीं, पर उसको लांघ पाना मेरी हद में नहीं। एक दिन आया था कोई मुझको आज़ाद कराने, एक दिन आया था कोई मुझको आज़ाद कराने, दरवाज़ा खोला भी उसने, भीतर झांका भी उसने। छुप गई थी उस रोज़ मैं एक कोने में, छुप गई थी उस रोज़ मैं एक कोने में, और वो लौट गया अकेला ही वापस अपने शहर। मैं अब भी वहीं हूँ दीवार के साए में, मैं अब भी वहीं हूँ दीवार के साए में।
तो ये थी मेरी कविता अनकही। अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिए और शेयर ज़रूर करिए। और जो भी आपके विचार हों, जो भी ख्याल हों, नीचे कमेंट्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताइए। अगली बार फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया।